हेलो एवरीवन, पार्ट सिक्स में आप सभी का स्वागत है। अगर आप लोगों ने इसके पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो I suggest कि आप उन्हें पहले देख लें ताकि इस वाले पार्ट को आपको समझने में आसानी हो। सो, बिना देरी गवाए लेट्स गेट स्टार्टेड।
我要你们听着。
Part six की शुरुआत में हम देखते हैं कि हान जो कि पहले वाले यानी कि 20 साल पहले वाले क्राउन प्रिंस का खास सेवक था, उसको याद कर रहा होता है। उसने वादा किया था कि मैं मरते दम तक आपका ही वफादार सेवक बनकर रहूँगा। ये सीन यहीं पर ही कट हो जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि हान यूवर शेंदी से मिलने के लिए आती है। ई तो यहाँ पर साफ साफ हान यूवर को मना कर देती है कि मुझे लगता है कि मैं तुम्हारे प्यार के लायक नहीं हूँ, मुझसे बेहतर भी तुम्हें और कोई मिल जाएगा। हान यूवर ई को समझाने की कोशिश करती है, पर हमें पता है कि ई तो एक लड़की है, इसीलिए ऐसा तो कुछ हो नहीं सकता, इसीलिए ई उसे साफ साफ शब्दों में मना कर देती है। अब हान यूवर तो पूरी सैड मूड में चली जाती है। वो बस स्कूल से बाहर निकल ही रही होती है कि उसे रास्ते में तांग नज़र आ जाता है। वो तांग को इग्नोर करके बस जा ही रही होती है। तांग उसे देखकर कहता है कि भला इसे क्या हुआ अब। हान यूवर अपना गम थोड़ा कम करने के लिए शराब पी रही होती है, उसका साथ तांग यहाँ दे रहा होता है। हान यूवर कहती है कि शेंदी मुझसे प्यार क्यों नहीं करता, मुझे क्यों पसंद नहीं करता, आखिर मेरे में बुराई ही क्या है। तांग तो उसे दिलासा देने की जगह पर उसके जख्मों पर और नमक डालने के लिए कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हारे पेरेंट्स के अलावा इस दुनिया में तुमसे प्यार कोई नहीं करेगा, क्योंकि तुम हो ही ऐसी। पर जब हान यूवर बेहोश हो जाती है तो तांग ही उसे वापस ले जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि जियान और ई कॉन्सर्टू के मर्डर के छानबीन करने के लिए उसके मेंशन में गए होते हैं, जहां पर वो कॉन्सर्टू के कमरे में छानबीन करने के लिए बाहर से देख रहे होते हैं कि कोई यहां पर ब्लैक कपड़ों में आया है जो कि एक पाउडर को चुरा कर यहाँ से ले गया है। वो और कोई नहीं पर शिंग ही थी। शिंग के जाने के बाद बचा हुआ थोड़ा सा पाउडर जियान भी उठा लेता है। जियान अभी कॉन्सर्टू के कमरे के अंदर था तो ई बाहर से पहरा दे रही होती है। यहाँ ई तो काफ़ी ज़्यादा मस्त एक्टिंग करती है कि कॉन्सर्टू आप हमें छोड़कर क्यों चले गए। ऐसे ही वो झूठ मूठ का वहाँ रो रही होती है। जब जियान वापस आता है तो वो कहता है कि मुझे पता नहीं था कि तुम रोने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो। ये सुनकर ई थोड़ा नॉर्मल हो जाती है। जियान वो पाउडर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए तांग को दे देता है। अब शिंग को पता चल गया होता है कि ये लोग उसी पाउडर की इन्वेस्टिगेशन करा रहे हैं। वैसे ये लोग कर तो रहे थे उस पाउडर की छानबीन, पर बात तो यहाँ मसाले तक आ जाती है कि यहाँ पर तो मसालों में भी गड़बड़ी की गई है, क्योंकि वो पाउडर तो एक प्रकार का जहर ही था और मसालों के जरिए उसे यहाँ पर लाया जाता था। चंगान में इस प्रकार का पौधा तो उग नहीं सकता था, इसलिए दूसरी कंट्री से वो मंगवाया जाता था। इसीलिए ई और जियान फिर से मसालों की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए जाते हैं, जहां पर शिंग ने तो पहले से ही सारे सबूत मिटा दिए होते हैं। वो लोग बस इसी जगह से जा ही रहे होते हैं कि ई का पैर झाड़ से टकरा जाता है, जिसके कारण वो सीधा जियान के ऊपर ही गिरती है एंड इनके बीच कुछ ऐसा हो जाता है। वेल, माहौल भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक हो जाता है। वैसे ये किस इन दोनों की फर्स्ट किस थी। वो दोनों जब बाहर निकलते हैं तो सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड थी। वो दोनों ही बातें नहीं कर रहे होते हैं। जियान का हार्ट तो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बीट कर रहा होता है, तो वो अपना हाथ अपने हार्ट पर रख देता है। ई ये देखती है, वो उसे पूछती है कि क्या वहाँ पर दुख रहा है, लाओ ज़रा मुझे चेक करने दो। वो जियान के काफ़ी ज़्यादा करीब आ जाती है, जिसके कारण जियान अपने मन में सोचने लगता है कि ये अभी अभी मुझे क्या हो रहा है। पर फिर वो सोचता है कि दी की सगाई तो पहले से ही तांग से फिक्स हो गई है, पर दिए ने मुझसे कहा था कि वो शादी नहीं करना चाहती, ये अच्छा मौका है। पर फिर वो सोचता है कि नहीं नहीं, ये सब तो गलत है। इतना सोचते ही वो दी से एकदम से अलग हो जाता है। फिर से वो दोनों ही अपना इन्वेस्टिगेशन चालू कर देते हैं, जहां पर उन्हें पेवेलियन की मालकिन जो कि और कोई नहीं पर शिंग ही थी, उस पर शक हो रहा होता है। वैसे जब ये लोग दुगु से ये पूछ रहे होते हैं कि क्या तुमने हमलावर को देखा था जिसने कॉन्सर्तू का मर्डर किया था, दुगु कहता है कि नहीं। वे लोग पूछते हैं कि क्या तुम उसे जानते हो, तो फिर से दुगु मना कर देता है। कहीं ना कहीं वो शिंग को बचा ही रहा होता है। ई ई उसकी बातों को अच्छे से समझ रही होती है, तो वो पूछती है कि वो तुम्हारा दोस्त है, मतलब कि वो ज़रूर कोई लड़की है, है ना? तो दुग्गू पूछता है कि तुम्हें कैसे पता? ई कहती है कि दुग्गू दुग्गू मुझे कैसे नहीं पता होगा, वैसे तुम्हारा प्यार तो काफ़ी ज़्यादा लॉयल है। जब क्राउन प्रिंस को ये बात पता चलती है कि कॉन्सर्तू के मर्डर की केस के बारे में छानबीन हो रही है, तो वो हान से मिलने के लिए आता है। वो तो काफ़ी ज़्यादा डरपोक किस्म का होता है। हान तो मानो क्राउन प्रिंस की बात सुन ही नहीं रहा होता, ऐसा रिएक्शन दे रहा होता है। इन दोनों की बातों से हमें पता चलता है कि कॉन्सर्तू का मर्डर हान ने किया था, ना कि शिंग ने। उस वक्त किसने मर्डर किया ये हमें क्लियरली नहीं दिखाया गया होता। रात के टाइम पर ई सपना देख रही होती है कि पूरी शांगी स्कूल के सामने जियान ने उसे प्रपोज किया था। वो दोनों किस करने ही वाले थे कि वहाँ पर दुगु आकर उसे उठा देता है कि ई, ये तुम कर क्या रही हो? ई सपने से झाँक कर कहती है कि मैं तो बस सपना ही देख रही थी, काफ़ी ज़्यादा अच्छा था इसीलिए मुस्कुरा रही थी। दुगु के जाने के बाद ई दुगु को गालियाँ देती है कि तुम्हारी वजह से हमारा आज किस होते होते रह गया है। आगे हमें पता चलता है कि इन लोगों को छानबीन यहीं पर ही रोकनी पड़ती है, क्योंकि चांगखान की ओर से शांगी स्कूल इस बार दूसरी कंट्री वालों के साथ कंपटीशन लड़ने वाली थी। दो साल इसी तरह बीत गए थे और ये तीसरा साल चल रहा था इन लोगों का, इसीलिए सर सारे इन पांचों को यानी कि दुगु, जियान, ई, तांग और शियुआन इन पांचों को ही कंपटीशन लड़ने के लिए कह रहे होते हैं, क्योंकि इन दो सालों के अंदर इन लोगों ने काफ़ी अच्छी तरक्की कर ली होती है पढ़ाई करने में। इस कंपटीशन का जज भी कोई और कंट्री से ही था। कंपटीशन का दिन आता है जहां पर पहला कंपटीशन था डांसिंग का, जो कि तांग ने उसमें पार्टिसिपेट किया था। ज़्यादा प्रैक्टिस करने के कारण तांग के पैर में मोच आ गई थी, पर फिर भी उसने अपनी डांसिंग परफॉर्मेंस दी थी, पर वो हार जाता है क्योंकि पैर का दर्द काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। दूसरे दिन दूसरा कंपटीशन होता है कुकिंग का, जिसमें ई ने पार्टिसिपेट किया होता है। ई तो काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट खाना बनाती है, जिसके कारण इस बार शांगी स्कूल जीत जाती है। पर यहाँ तांग को ई पर शक था कि उसने तो कभी जिक्र नहीं किया लेटर में कि उसे खाना बनाना भी इतनी अच्छी तरीके से आता है, पर फिर वो इस बात को जाने देता है। तीसरा कंपटीशन होता है शी युआन का, जो कि उसने पार्टिसिपेट किया था मैथमेटिक्स में। जब इन दोनों का ही कंपटीशन स्टार्ट होता है तो शी युआन का वो जो सामने वाला कॉम्पिटिटर होता है वो तो पहले से ही हार मान जाता है, क्योंकि शी युआन तो काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट और टैलेंटेड था। अब चौथा कंपटीशन होता है तलवारबाजी का, जो कि दुग्गू पार्टिसिपेट करने वाला था शांगी स्कूल की ओर से। पर कंपटीशन के अगले दिन ही दुग्गू पर हमला हो जाता है। उसको पहले जहां पर कट लगा था उसी जगह पर फिर से कट लग जाता है। अब वो तो बुरी तरीके से इंजर्ड था, पर फिर भी वो कंपटीशन को पूरा करने के लिए आता है, जहां पर वो थोड़ी हिम्मत तो दिखाता है पर आखिर में हार जाता है, क्योंकि उसका दर्द तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया होता है। अब ई और शीयुआन तो जीत गए थे, जहां पर तांग और दुग्गू कंपटीशन को हार गए थे, मतलब टाई हो गया होता है इन दो देशों के बीच में। अब बचता है लास्ट कंपटीशन, जो कि होता है वेची गेम का। वो एक बोर्ड गेम है। इस गेम में दिमाग का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, क्योंकि ये गेम काफ़ी हद तक तो चेस जैसा ही है। इस वाले कंपटीशन में जियान ने पार्टिसिपेट किया होता है, उसका जो सामने वाला कॉम्पिटिटर होता है वो तो काफ़ी ज़्यादा चालाक होता है। उसने जियान को हराने के लिए एक ट्रैप बनाया होता है। जियान उसकी चाल को समझ जाता है, वो जानबूझकर उसके ट्रैप में फंस जाता है। अब तो शांगी स्कूल वालों को ऐसा लगने लगता है कि कई भैंस पानी में पक्का अब तो हम ही हार जाएंगे, पर जियान तो यहाँ पर पलटवार करता है, वो उस कॉम्पिटिटर को हरा देता है। अब रिजल्ट अनाउंसमेंट होता है कि शांगी स्कूल वालों ने तीन कंपटीशन को जीता है, तो चांगखान इस बार का विनर बनता है। ये सुनकर तो ई खुशी के मारे कहती है कि मेरा राजकुमार, पर जब तांग उसकी ओर देखता है तो वो कहती है कि नहीं नहीं, वेची का राजकुमार। वेची उस गेम का नाम था जो कि मैंने आगे भी बताया था। सारे स्टूडेंट तो खुशी के मारे जियान से मिलने के लिए जाते हैं, जहाँ पर तांग गिर जाता है। ई और शी युआन उसे खड़ा करते हैं, जहाँ पर ई कहती है कि शी युआन तुम तांग को लेकर जाओ। तांग पूछता है कि क्या तुम नहीं चल रही? ई कहती है कि मैं जियान के साथ आने वाली हूँ। तांग और शी युआन के जाने के बाद जब जियान ई के पास आता है तो ई तो खुशी के मारे उसे गले ही लगा लेती है। अब जियान कहता है कि दी, तो ई को थोड़ा होश आता है और वो दूर हट कर कहती है कि मैं तो बस थोड़ा एक्साइटेड हो गई थी। ये वाला पार्ट तो यहीं पर ही ख़त्म होता है। बोनस पार्ट में कहानी के अकॉर्डिंग शी युआन को अब ई से प्यार हो गया है। वो उसे कन्फेस करने ही वाला था, पर बीच में कोई ना कोई आ जाता है। अब शी युआन को भी पता चल गया है कि जियान और ई एक दूसरे को पसंद करते हैं, पर उसे ये भी पता है कि उन दोनों के बीच में अभी कुछ हुआ नहीं है, तो उसका चांस अभी भी लग सकता है। अब आगे के पार्ट में यानी कि पार्ट सेवन में हम देखेंगे कि शी युआन ई को कन्फेस करने के लिए जाएगा, पर क्या होगा ये तो आप पार्ट सेवन देखोगे तभी पता चलेगा ना। ये वाली वीडियो होती है यहीं पर ही ख़त्म। Don't forget to like share and subscribe. Video कैसी लगी है ये आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। Thanx för watching, bye bye.